जय माता दी, जय माँ कामाख्या। माँ भगवती आप सबको खुश रखे और निरोगी रखे। देवराधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल, परम पूज्य CA DR ASHOK KUMAR GUPTA गुरु जी के माध्यम से, उनके आदेश से आपको गुप्त ज्ञान दिया जा रहा है। आज की चर्चा श्रावण मास पर हो रही है। जो शिव भक्त हैं, शिव का पूजन करते हैं, शिव से हर तरह की खुशियों की प्राप्ति करना चाहते हैं, गुरु जी के द्वारा लिखी हुई शिव रहस्य नाम की एक किताब से आपको संपूर्ण रहस्यमय ज्ञान दिया जा रहा है। इस ज्ञान को सुने और अपने जीवन के अंदर उतारें। यही हमारा उद्देश्य है और यही गुरु जी का आदेश है। धर्म का प्रचार करना और प्रसार करना, यही हमें आदेश मिला है। इसलिए उनकी आज्ञा से हम आपको समय-समय पर गुप्त ज्ञान देते रहेंगे। ज्ञान लेना या नहीं लेना ये आपके ऊपर निर्भर करेगा। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। पहला प्रश्न है कि सोमवार के दिन ही भगवान शिव का पूजन क्यों करना चाहिए? अन्य दिनों में शिव का पूजन क्यों नहीं करना चाहिए? ऐसा किसी व्यक्ति ने हमसे व्यक्तिगत पूछा है। कहा जाता है कि चंद्रमा इस दिन भगवान शिव की पूजन करते रहते हैं, जिससे उन्हें निरोगी काया मिली थी। इसलिए भी सोमवार को भगवान शिव की पूजा की जाती है। ज्योतिष शास्त्र में चंद्रमा का दिन भी सोमवार होता है। सोमवार को शिव पूजा करने से चंद्र दोष की वजह से जो जीवन में रुकावटें हैं, जो जीवन में दारिद्रता है, वो समाप्त हो जाती है। चंद्रमा ने भी इसी दिन भगवान शिव की पूजा करते हुए निरोगी काया को प्राप्त किया था। इसलिए सोमवार का व्रत करना अति जरूरी होता और विशेष फलदायी होता है। अगर हर सोमवार शिवलिंग पर बेल पत्र अर्पित किया जाए तो व्यक्ति की सभी मनोकामना पूर्ण होती है। और विशेषकर सोमवार के दिन बेल पत्र नहीं तोड़ना चाहिए। एक दिन पहले रविवार के दिन तोड़कर रख सकते हैं और फिर सोमवार के दिन शिवलिंग पर बिल्व पत्र चढ़ा सकते हैं। और अगर आपको कोई मंत्र आता हो तो बहुत अच्छा, अगर नहीं आता हो तो ओम नमः शिवाय बोलकर ही आप बिल पत्र चढ़ा सकते हैं। और स्त्रियां नमः शिवाय, यह मंत्र स्त्रियों के लिए है। ओम तो ब्रह्मांड का शब्द है, लेकिन हमें यह बताया गया है कि स्त्रियां नमः शिवाय मंत्र बोलकर शिव पूजन करें और उनकी पूजा अति उत्तम स्वीकार होती है और उनको पूर्ण फल की प्राप्ति होती है। सोम का एक अर्थ और भी होता है, उसका होता है सौम्य शंकर जी, जो कि शांत देवता कहा जाते हैं, इसलिए भी सोमवार का दिन उनका दिन माना जाता है। सहज और सरल होने के कारण भगवान शिव को भोलेनाथ भी कहा जाता है। कहा जाता है कि भगवान शिव अति शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता हैं, इसलिए उनका नाम भोलेनाथ भी है। भक्तों द्वारा थोड़ी सी भी पूजा करने पर भगवान शिव अपने भक्तों पर अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। शिव पूजा में चढ़ाने वाली चीजें कौन सी चीजें होनी चाहिए? मंत्रों का उच्चारण करते हुए शिवलिंग पर जल चढ़ाने से हमारा स्वभाव शांत होता है और आचरण भी सही होता है। शहद चढ़ाने से हमारी वाणी में मिठास आती है। दूध अर्पित करने से उत्तम स्वस्थ की प्राप्ति होती है। दही चढ़ाने से हमारा स्वभाव गंभीर होता है। शिवलिंग पर घी अर्पित करने से हमारी ऊर्जा शक्ति बढ़ती है। इत्र से स्नान कराने से विचार पवित्र होते हैं, वाणी पवित्र होती है। शिव को चंदन चढ़ाने से हमारा व्यक्तित्व आकर्षण होता है, समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। और केसर चढ़ाने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। और शर्करा अर्थात शक्कर चढ़ाने से सुख और समृद्धि आती है। और श्रावण मास में प्रथम सोमवार को कच्चे चावल एक मुट्ठी चढ़ाने चाहिए और दूसरे सोमवार के दिन सफेद तिल वह भी एक मुट्ठी चढ़ाने चाहिए। और तीसरे सोमवार के तो खड़े मूंग की एक मुट्ठी चढ़ानी चाहिए। और चौथे सोमवार में जौ की एक मुट्ठी चढ़ानी चाहिए। और जिस माह में पांच सोमवार हो उसमें आखिरी सोमवार वाले दिन दो मुट्ठी भोग अर्पित करना चाहिए।
माना जाता है कि श्रावण मास में शिव की पूजा करने से सारे कष्ट खत्म हो जाते हैं। महादेव शिव सदा शिव है। वह मनुष्य के समस्त पापों का क्षय करके मुक्ति दिलाने वाले भी हैं। इनकी पूजा से ग्रह बाधा भी दूर हो जाती है। जिन लोगों को सूर्य से संबंधित दोष है, वह भगवान शिव को बैंगनी रंग के और आग के पुष्प चढ़ाने से सूर्य संबंधी आ रहे दोषों में सभी प्रकार की समाप्ति हो जाती है। चंद्रमा से परेशान है तो प्रत्येक सोमवार को शिवलिंग पर गाय का कच्चा दूध अर्पित करने से चंद्रदेव का शुभ फल मिलना शुरू हो जाता है। और किसी का भी मंगल खराब है तो मंगल के लिए गिलो की जड़ी बूटी के रस से गिलो, गिलोय नाम की एक जड़ी बूटी रहती है, उसके रस से भगवान शिव का अभिषेक करने से मंगल ग्रह तत्काल शांत हो जाता है। बुध ग्रह की शांति के लिए बिदारा की जड़ी से, उसके रस से भगवान शिव का पूजन करने से बुध से संबंधित सभी तरह की परेशानियाँ समाप्त हो जाती हैं। और देवगुरु बृहस्पति से संबंधित आपको कभी प्रॉब्लम आ रही हो, अब गुरु ग्रह खराब हो गया हो, गुरु चंडाल दोष है, गुरु नीच बैठा हुआ है तो भगवान शिव के लिए हर बृहस्पतिवार के दिन हल्दी मिश्रित दूध शिवलिंग के ऊपर अर्पित करने से बृहस्पति से संबंधित, गुरु ग्रह से संबंधित सभी दोषों का निवारण हो जाता है। शुक्र को अनुकूल बनाना चाहते हो तो पंचमृत में घृत से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए, इससे शुक्र ग्रह शांत होता है। अभी शनि ग्रह से संबंधित गन्ने के रस से और शास से शिवलिंग का पूजन करने से शनि ग्रह तत्काल शांत हो जाता है। और राहु केतु से मुक्ति पाने के लिए कुशा का जल और हरी ध्रुव घास जल में मिलाकर भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना चाहिए। इसमें संपूर्ण ग्रहों की शांति हो जाती है। आप चाहें तो अकेले मात्र शिव की पूजा करने से सभी ग्रह सभी ग्रह से, सभी दोषों से आपको मुक्ति प्राप्त हो सकती है। और एक और विशेष बात, पूजन में रखी गई ध्यान देने वाली बातें। सावन के महीने में शिवलिंग की ही करें, जहाँ शिवलिंग की आदि परिक्रमा करनी चाहिए। और जैसे ही आप शिव पूजन करते हैं, दीपक जलना चाहिए, धूप चलना चाहिए, अगरबत्ती जलनी चाहिए।
और रुद्राभिषेक करने के बाद, शिव पूजन करने के बाद भगवान शिव का नाम लेना चाहिए। 108 नाम ले सकते हैं शिव के, और जिनको महामृत्युंजय का मंत्र आता हो, वह महामृत्युंजय का जप कर सकते हैं। ओम होम झूम सह, ओम भूर्भुव स्वः, ओम त्र्यंबकम जजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव विंदनान मृत्युर्मोक्षी मामृतात् स्वाहा भुआ भू साह जूम होम ओम। यह मंत्र भी जपने से कई सारे दुखों का नाश हो जाता है। और जिन लोगों को बीमारी दुखी लगी रहती है, उनके लिए मृत्युंजय महादेव त्राही माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म वंदने। यह मंत्र का जाप करना चाहिए पूरे श्रवण मास में तो कई पापों का नाश हो जाता है और निरोगी काय को प्राप्त होते हैं। और कई लोगों का कहना है कि हम तो भगवान शिव का पूजन करते हैं, फिर भी हमें बहुत से कष्ट रहते हैं। तो उनके लिए हमारी तरफ से, गुरु जी की तरफ से एक विशेष बात, जिस साधक व्यक्ति का जो शिव पूजन करता है, अन्य देवी देवताओं का पूजन करता है, यदि उसका विचार शुद्ध नहीं है, हम ईश्वर के प्रति समर्पित नहीं है, हमें दया नहीं है, हमें मानवता नहीं है, उदारता नहीं है, मानव सेवा का भाव हमारे अंदर नहीं है, हम पवित्र नहीं हैं, हमारी आत्मा पवित्र नहीं है, हमारा मन स्वच्छ नहीं है, हम कभी ईमानदार नहीं रहते, हम में इंसानियत भी नहीं है, हम अपने गुरुओं के द्वारा बताए गए रास्ते पर नहीं चल रहे, हम अपने इष्ट देवता के नियम का पालन नहीं कर रहे, हम अपने कुल देवी और कुल देवता का पूजन नहीं कर रहे, हम अधर्म का काम करें, हम गुप्त पाप करें, तो किसी भी भगवान की कितनी ही साधना कर लो, शक्तियां कभी भी प्रसन्न नहीं होती हैं। मन काला नहीं होना चाहिए, मन में पाप भी नहीं होना चाहिए, धर्म के लिए हाथ खुला होना चाहिए, तभी ही धर्म कर्म का काम सफल होता है, तभी ही साधना सफल होती है, तभी ही जप सफल होता है, तभी ही तप सिद्ध होता है। साधना करने के बाद यथाशक्ति अपने गुरु को दान देना चाहिए। धन, अन्न, वस्त्र, फल श्रीफल एवं धातु आदि गाय को रोटी खिलानी चाहिए, कुत्ते को रोटी खिलानी चाहिए, मछलियों को आटे की गोली खिलानी चाहिए, पक्षियों को दाना डालना चाहिए और चींटी को कसार शक्कर मिला हुआ खिलाना चाहिए। उनके बिल के पास रखना चाहिए, हवन करना चाहिए, यज्ञ करने चाहिए, तभी कोई भी पूजा करने का फल प्राप्त होता है। और जो भी पूजा करे, मन से करे, शुद्धता से करे, पवित्रता से करे, तभी ही कल्याण हो सकता है। अन्यथा पूजा करने का फल प्राप्त नहीं होता है। गुरु पर संपूर्ण विश्वास होना चाहिए और गुरु के सानिध्य में रहकर, गुरु जी से आज्ञा लेकर यदि आप कोई साधना करते हैं, कोई जप करते हैं, तप करते हैं, भगवान शिव का पूजन करते हैं, तो उसमें जो सफलता है वो निश्चित रूप से आपको मिलेगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती आदि शक्ति जगजननी जगदम्बा आपका मार्गदर्शन करे, सुख समृद्धि प्रदान करे, यही हम माँ से प्रार्थना करते हैं। जय माँ।